Hello everyone, welcome to Ramanujan school of studies zero to infinity. आज से हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। चैप्टर का नाम है Speed Time Distance. इसमें हम लोग देखेंगे कि Speed, Time और Distance में क्या Relation है, इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को समझेंगे और इस पे बेस्ड सबसे पहले हम लोग एलिमेंट्री question करेंगे और धीरे-धीरे question के लेवल को बढ़ाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपना first chapter. This is speed time distance and this is the lecture 1। यहाँ पे आपके पास एक ट्रायंगल दिया हुआ है, ट्रायंगल में एस लिखा हुआ है। सो जनरली हम जब एस की बात करेंगे तो ये हमारा एस से मतलब होता है Distance का। किसका? Distance का। ओके, और वी से मतलब होता है हमारा Speed का। वी को हम कहेंगे Speed डिनोट करेंगे, और टी से मतलब होता है time का। और ये तीनों चीज एक दूसरे से रिलेटेड है। तो आप यहाँ पे देखिए कि जैसे S है, V और यहाँ पे क्रॉस का निशान है, ठीक है, तो V cross T, तो S is equal to हम कह सकते हैं V cross T, और नीचे यहाँ पे है V T is equal to constant. तो इस चीज को हम समझेंगे, इसके मीनिंग को समझेंगे। आगे चलते हैं। इस चैप्टर में हम लोग जो देखेंगे वो है कि general problem on time, speed and distance. तो S is equal to V T पे जो भी जनरल प्रॉब्लम होगा उस चीज को देखेंगे। सेकेंड टॉपिक आएगा हमारा रिलेटिव Speed. थर्ड टॉपिक है हमारा बोट एंड स्ट्रीम। फोर्थ है races and circular track and fifth है वॉच। तो ये सभी टॉपिक हम इसी इसी सीरीज में डिस्कस करेंगे, time speed, time speed time and distance वाले सीरीज में डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपने डिस्कशन से। सबसे पहले हम डिफाइन करते हैं मोशन किसे कहते हैं। तो कभी भी हम एब्सोल्यूट मोशन को डिफाइन नहीं कर सकते हैं। ओके, जैसे कोई कहेगा कि, अ, मोशन किसे कहते हैं, तो we can not define absolute motion, right. हमेशा हम रिलेटिव मोशन को डिफाइन करते हैं। मोशन क्या होता है कि जैसे अगर एक ट्रेन है, समझिए यहाँ पे इस ट्रेन में दो बंदे ए और बी, ए और बी है, सपोज दिस इज ए और ये बी, और यहाँ पे प्लेटफॉर्म पे एक तीसरा है सी, और ये ट्रेन इस तरफ चल रही है। अब मैं चाहता हूं कि ए के मोशन के बारे में बी क्या बोलेगा, तो बी कहेगा अगर ये यूनिफॉर्म Speed से चल रहा है कौन, ट्रेन, तो बी का कहना होगा कि ए रेस्ट में है, ए रुका हुआ है और सी पीछे की तरफ जा रहा है। ऐसा आप लोग ट्रेन में जब आप बैठते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है। सो बी के अनुसार ए रुका हुआ है, ठीक है, बट अगर सी के अनुसार अगर हम बात करें तो ए आगे की ओर जा रहा है, राइट। तो देखने पे फर्क पड़ जाता है कि हम लोग कहां से देख रहे हैं किसी भी ऑब्जेक्ट के मोशन को। सो, यहाँ पे हम एक रेफरेंस पॉइंट को डिफाइन करेंगे, उस रेफरेंस पॉइंट से ही हम मोशन को डिफाइन करेंगे। जैसा कि अगर बी से अगर हम देखें तो ए रेस्ट में है, तो बी के रिस्पेक्ट में ए रेस्ट में है, मतलब बी के रिस्पेक्ट में, तो एब्सोल्यूट का बात ही नहीं हुआ कि ए मोशन में है या बी मोशन में। तो मोशन किसी के रिस्पेक्ट में होता है, राइट। इसलिए यहाँ पे हमारा रिलेटिव Speed का भी कॉन्सेप्ट आता है। तो बी के हिसाब से ये तो रेस्ट में है, बट सी के हिसाब से ये मोशन में है। ओके, ए और बी के हिसाब से सी मूव कर रहा है और ये दोनों रुका हुआ है, लेकिन यहाँ पे सी के हिसाब से सी को देखेंगे तो सी तो प्लेटफॉर्म पे खड़ा है, सी रुका हुआ है और ए भी मूव कर रहा है फॉरवर्ड। सो डिफाइन करने के लिए मोशन के लिए हम लोग कहेंगे कि motion is change of position, right. किसका position? Position of an object, object with respect to time. समय के साथ अगर किसी भी ऑब्जेक्ट का पोजीशन चेंज होगा तो हम मोशन कहेंगे कि उस ऑब्जेक्ट, वो ऑब्जेक्ट मोशन में है। बट यहाँ पे एक चीज और लगाना होगा, with respect to certain frame, right, frame of reference. हम कहाँ से उस मोशन को देख रहे हैं, राइट। जैसे अगर ए और बी के बारे में हम बात करें, समय के साथ तो ये मूव कर रहा है, ए और बी दोनों मूव कर रहे हैं, लेकिन बी के हिसाब से ए रुका हुआ है, लेकिन सी के हिसाब से ये चल रहा है। तो हम लोग फ्रेम ऑफ रेफरेंस को भी डिफाइन करना होगा मोशन के डेफिनेशन के लिए। तो ये तो हो गया मोशन। मोशन को डिफाइन करने के लिए क्या-क्या हमारे पास आया? एक तो पोजीशन आया कि पोजीशन में चेंज होगा, ठीक है, और दूसरा किसके हिसाब से चेंज होगा, वो चेंज होगा time के हिसाब से, ओके। और तीसरा हमारा क्या आ गया, फ्रेम ऑफ रेफरेंस। तो जब भी हम फ्रेम ऑफ रेफरेंस की बात करेंगे, जनरली हम फ्रेम ऑफ रेफरेंस जनरली हम क्या करेंगे कि अर्थ को ले लेंगे ग्राउंड फ्रेम, उस हिसाब से हम लोग मैच करेंगे। पोजीशन को जनरली हम देखते हैं कि चेंज इन पोजीशन इज, यहाँ पे हम लोग लेते हैं distance या दूरी, इसको कहेंगे दूरी, मतलब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक अगर कोई ऑब्जेक्ट जाता है तो कितना पाथ लेंथ होता है उसको हम कहेंगे दूरी। और time जब आता है तो इस distance को तय करने में लिया गया time हम कहेंगे दिस इज समय। सो समय भी आ गया हमारे पास और दूरी भी आ गया, दैट इज time आ गया। तो क्या रिलेशन है समय और दूरी में? तो अगर हम distance की बात करें, ठीक है, distance को अगर हम time से डिवाइड करते हैं, राइट। तो हमें क्या मिलता है, एक और फिजिकल क्वांटिटी मिलता है जिसे हम कहते हैं Speed. Speed क्या होता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट किस रफ्तार से चल रही है, मतलब पर यूनिट time एक सेकेंड में या एक घंटे में या एक मिनट में, मतलब पर यूनिट time कोई ऑब्जेक्ट कितना मूव करेगी। अगर मैं बोलूं कि अगर मैं साइकिल चला रहा हूं, ए से बी तक की दूरी मान लेते हैं 10 मीटर है, मान लेते हैं कि ये 10 मीटर है, और ए से बी तक जाने में साइकिल से मुझे 2 सेकंड लगता है, मान लेते हैं। तो हमने distance कितना तय किया, 10 मीटर का, और time कितना लगा है, 2। इसका मतलब है जो 10 बटा दो हुआ ये 5 यूनिट अगर हम डालेंगे मीटर और पर सेकंड, तो हम ये कहेंगे कि ए से बी तक की दूरी हम जो हमने जो तय किया है पर सेकंड में, एक सेकंड में हमने 5 मीटर दूरी तय किया है। तो एक सेकंड में या एक मिनट में या पर यूनिट time में जो distance कवर करता है कोई ऑब्जेक्ट, उसी को हम Speed कहते हैं। तो ये Speed Time Distance इस तरह से रिलेटेड होता है। तो distance को हम जनरली किस चीज़ से निरूपित करते हैं, एस से। Time को हम किस चीज़ से निरूपित करते हैं, टी से, और Speed को हम लोग करते हैं वी से, जैसा कि फर्स्ट स्लाइड में हमने डिस्कस किया था। तो अब यहाँ पे हम देखेंगे कि S is equal to V into T हो जाता है, राइट। तो यही चीज हमने फर्स्ट चीज में देखा था कि S is equal to V into T हो जाता है। अब देखिए कि चूंकि हमारे पास S is equal to V into T हो गया, okay, so V into T कर लेते हैं। तो अगर मैंने यहाँ पे दूरी को फिक्स कर दिया कि A से B तक हमें जाना है, मान लेते हैं, ठीक है, और ये दूरी फिक्स है, और यहाँ पे हम किसी किसी Speed से जाएंगे, तो सिंपल सा बात है कि अगर हम अपना Speed को बढ़ाएंगे, मतलब Speed को बढ़ाएंगे, Speed को बढ़ाएंगे, ज़्यादा Speed से जाएंगे तो प्रैक्टिकली हम लोगों के पास time कम लगेगा, राइट। तो Speed बढ़ने से time कम लगेगा, या फिर अगर हम Speed को घटाएंगे, धीरे धीरे चलेंगे, तो वहां तक पहुंचने में time अधिक लगेगा। तो एक दो चीज पॉइंट नोट कर लेते हैं यहाँ पे कि अगर दूरी कांस्टेंट है, s यहाँ पे फिक्स है, x में कोई चेंज नहीं होता है, इसका मतलब क्या है कि v और t ये भी फिक्स होगा, मतलब multiplication of velocity speed into time ये क्या होगा, फिक्स होगा। तो इसको हम कर देंगे फिक्स क्योंकि दूरी चेंज नहीं हो रहा है, और फिक्स चीज को हम क्या कहते हैं, जो चीज चेंज नहीं होता उसे हम कहते हैं कांस्टेंट। क्योंकि v और t कांस्टेंट है तो इस Relation को हम लिख सकते हैं v1 into T one is equal to v two into T two. दो पोजीशन के लिए या दो Speed और time के लिए। तो एक Relation तो ये हो गया। दूसरा इंपॉर्टेंट Relation क्या है कि अभी हमने बताया कि जब Speed बढ़ेगा तो time कम लगेगा, राइट, और जब time Speed घटेगा तो time अधिक लगेगा। इसका मतलब है कि जब एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा। सो सेम चीज हम लोग कह सकते हैं कि speed is inversely proportional to time. Okay, तो Speed क्या हो गया, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू time हो गया। सेम चीज है दोनों, इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। और यहाँ पे देखिए और Relation में हम क्या दे सकते हैं कि चूंकि S is equal to V into T है, अगर time को हम बराबर रखें तो Speed बढ़ाने से क्या बढ़ेगा, दूरी भी बढ़ेगा, जब time कांस्टेंट होगा, जब time चेंज नहीं करेंगे। कहने का मतलब क्या है कि हमने ए से चला, ठीक है, और एक घंटा मुझे चलना, कितना घंटा, एक घंटा। तो अगर हम 20 किलोमीटर की रफ्तार से चलेंगे तो एक घंटा में कितना जाएंगे, 20 किलोमीटर। अगर 40 किलोमीटर की रफ्तार से चलेंगे तो एक घंटा में 40 किलोमीटर जाएंगे। तो जो दूरी है Speed के प्रोपोर्शनल होगा, मतलब Speed बढ़ेगा तो दूरी भी बढ़ेगा। किस केस में, जब हमारा समय चेंज नहीं होगा, समय कांस्टेंट होगा। सिमिलरली हम कहेंगे कि अगर Speed को सेम रखें, मान लेते हैं कि 20 किलोमीटर पर घंटा के हिसाब से हमने चलना स्टार्ट किया, तो एक घंटा में कितना चलेंगे, 20 किलोमीटर, दो घंटा में कितना चलेंगे, 40 किलोमीटर। तो जब v constant होगा तो time के बढ़ने के साथ दूरी भी बढ़ेगा। तो ये तीन Relation हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट है कि v is inversely proportional to t when s is constant, यहाँ पे s constant हो जाएगा, s is directly proportional to v, यहाँ पे t constant हो जाएगा, और s is directly proportional to t, यहाँ पे v constant हो जाएगा। तो ये तीनों Relation हमारा समय, दूरी और चाल में है, ठीक है। तो ये हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट हो गया। अब आते हैं थोड़ा सा एवरेज Speed, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इजी है। एवरेज Speed जैसा कि हमने लिखा, लिखा यहाँ पे कि S is equal to V into T, तो ये हमारा V क्या था, Speed था। तो V बराबर हम लोग लिख सकते हैं S divide by T। Similarly यहाँ पे V average अगर हम करें, so V average is equal to T S. देखिए ध्यान से, T S is total distance, S is distance, T is total, divide by total time. So V average is equal to total distance divide by total time. Example के तौर पे समझिए, यहाँ ये पॉइंट ए है, ओके, ये पॉइंट बी है, ए से बी तक गया कोई, ठीक है, ये 10 किलोमीटर है, सो 10 किलोमीटर ये गया, ओके।
यहाँ पे बी पे आने के बाद ये 20 मिनट, आधा घंटे या 20 मिनट मान लेते हैं कि 20 मिनट क्या किया, किसी का वेट किया, 20 मिनट वेट किया, ओके। और फिर बी से ए तक आ गया वापस अपने घर पे, ठीक है, बी से ए तक आ गया। और जो Speed जाने का था इसका, इसका Speed था 5 किलोमीटर पर आवर जाने का Speed था, और आने का Speed इसका था कितना, 10 किलोमीटर पर आवर। तो जाने का Speed और आने का Speed अलग-अलग था। अब यहाँ पे देखिए जब ए से बी तक जाएगा तो distance कितना होगा ए से बी तक जाने का, 10 किलोमीटर। चूंकि ए से बी तक किस Speed से गया तो वी ए बी, मतलब ए से बी तक जाने का जो Speed है ये हमारा कितना हो गया, 5 किलोमीटर पर आवर। सो अगर हम time निकालेंगे तो time is equal to A से बी तक के लिए, ध्यान से देखेंगे हमने time ए से बी तक के लिए निकाला, सो time is equal to हमारे पास distance ओवर Speed आ जाएगा, distance 10 किलोमीटर और Speed कितना है 5, सो दिस इज 5। सो ए से बी तक जाने में कितना घंटा लगा, 2 घंटा लगा, राइट। अब बी से ए तक आने में कितना लगेगा हमारे पास, सिमिलरली 10 किलोमीटर तो distance है और Speed कितना हो गया 10 किलोमीटर, सो 10 यहाँ पे तो 1 घंटा लगा, ठीक है, 1 घंटा लगा। अब आप देखिए हमें क्या निकालना है, एवरेज Speed. तो average speed is total distance, so V average, ध्यान से देखेंगे टोटल distance कितना हो गया, जाने में 10 किलोमीटर और आने में 10 किलोमीटर, टोटल distance ये। और टोटल time जाने में 2 घंटा लगा और आने में 1 घंटा लगा। और एक चीज और, ये यहाँ पे 20 मिनट जो था ये रुका, ये भी time इसमें कैलकुलेट होगा, इसलिए यहाँ पे हम लिखे हैं टोटल time, चाहे वो चले या ना चले। तो 20 मिनट को अगर हम घंटे में कवर करेंगे तो 20 डिवाइड बाय 60 करना होगा, 1/3। अब जो ये कैलकुलेशन आएगा यही हमारा एवरेज Speed होगा। So total distance over total time is the average speed of a given motion. तो ये हमारा 20 हो जाएगा, इसको आप सॉल्व कर लीजिए। सो 3 प्लस 1 ओवर 3, अगर इसको सॉल्व करते हैं तो 20 डिवाइड बाई 10 इंटू 3, ध्यान से देखिए ये 10 हो जाएगा, 3 मल्टीप्लाई बाई 3 9 प्लस 1 10। सो एवरेज Speed कितना हो गया हमारा, 6 किलोमीटर पर आवर। एक्चुअल चलने का Speed कितना है, 10 किलोमीटर इधर जाने का 5 किलोमीटर और आने का 10 किलोमीटर, और यहाँ पे रुक गया। तो ये सब अगर इन इफेक्ट सारे मोशन को, सारे time को, सारे distance को हम ले लेंगे तो मोटा-मोटी हम कहेंगे कि 6 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वो गया है और आया है, इसमें रुकने का time भी इंक्लूड है। तो ये हमारा एवरेज Speed हो गया। तो होप आपको ये सारा कॉन्सेप्ट समझ में आया हो। कुछ क्वेश्चंस अब ले लेते हैं जल्दी जल्दी और आराम से समझेंगे। पहला question है, convert the following speed into metres per second. अब question में है कि 36 किलोमीटर पर आवर को आपको किसमें कन्वर्ट करना है, मीटर पर सेकेंड में। अब देखिए इसको कैसे करते हैं। 36 गुने एक किलोमीटर में कितना मीटर, 1000 मीटर, तो हमने 1000 मीटर कर लिया। और एक घंटा में कितना मिनट, 60 मिनट। और एक, एक मिनट में कितना सेकंड, 60 सेकंड। चूंकि मीटर पर सेकंड में तो हम इसे सेकंड में कवर चेंज कर देंगे। अब इसे कैलकुलेट करेंगे, ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल, और ये टू फाइव जा टेन, टू थ्री जा एट, टू थ्री जा सिक्स। सो यहाँ पे आप देखिए क्या हो गया, ये thirty six multiply by five divide by छः multiply by three eighteen metre per second. अब ये जो 1 किलोमीटर पर आवर था वो किसके बराबर हो गया, 1 किलोमीटर पर आवर ये हमारा है पंद्रह बट्टा अट्ठारह मीटर पर सेकेंड। तो जब भी आपके पास किलोमीटर पर आवर होगा और उसे मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना होगा तो आपको फाइव डिवाइड फाइव मल्टीप्लाई करना होगा नंबर को five multiply by divide by eighteen से। जैसे ही हम इसे मल्टीप्लाई कर देंगे पाँच बटा अठारह से तो ये हमारा मीटर पर सेकेंड में आ जाएगा। तो ये हमारा अठारह दूना छत्तीस हो गया, तो दस मीटर पर सेकेंड हो गया। तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा ए है, राइट। तो एक किलोमीटर बराबर पाँच बटा अठारह मीटर पर सेकेंड ये हो गया। और इसी को अगर हम चेंज कर दें तो अठारह बटा पाँच, right, kilometre per hour is equal to one metre per second. तो जब कभी भी अगर मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर आवर में यू चेंज करना होगा Speed को, तो आपको 18 डिवाइड बाई 5 से मल्टीप्लाई करना होगा। जब किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में चेंज करना होगा तो आपको पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई करना होगा, राइट। तो इस तरह से हम यूनिट को चेंज कर सकते हैं। इसका एप्लीकेशन हम नेक्स्ट question में देखेंगे। नेक्स्ट question है, if a man rides 2.5 metre per second, so यहाँ पे ये Speed है, ठीक है, 2.5 metre per second, what will, what distance will he cover in 4 hour. यहाँ पे time दे रखा है 4 घंटा में, ठीक है। आप देखिए हमें distance निकालना है एस, किसमें, किलोमीटर में निकालना है, ठीक है। एस इज इक्वल टू कितना होगा, तो हम लोग जानते हैं S is equal to speed into time होता है। Speed यहाँ पे है 2.5 Metre per second into time है चार घंटा। अब आप देखिए यहाँ पे time है हमारे पास चार घंटा और Speed मीटर पर सेकेंड में है, distance हमें किलोमीटर में निकालना है। तो क्या करेंगे हम, 2.5 मल्टीप्लाई बाय एक मीटर पर सेकेंड। अभी हमने बताया था कि एक मीटर पर सेकेंड बराबर अठारह बटा पाँच किलोमीटर पर आवर, तो यहाँ पे हम डाल देंगे अठारह डिवाइड बाई फाइव किलोमीटर। मीटर किसमें चेंज हो जाएगा, किलोमीटर में, और ये आवर में चेंज हो जाएगा गुने चार, और हमारे पास आवर था तो चार आवर से आवर कैंसिल हो जाएगा। अब हमारे पास आ गया, देखिए इसको कैंसिल करें 2.5 मल्टीप्लाई बाई 2 that is 5, तो दो बार में ये कैंसिल हो जाएगा और दो एक दो, दो दूना चार, तो 18 दूना क्या हो गया 36 किलोमीटर। तो जो distance हुआ कवर वो 36 किलोमीटर हो गया। तो इस question में बेसिकली सेम यूनिट में कन्वर्ट करके हमें question को सॉल्व करना था। सिंपल सा question ये था। नेक्स्ट question चलते हैं। If a man runs at six metre per second, मतलब Speed आपको गिवन है six metre per second, what distance in kilometre he will cover in three hour forty five minute. Again आपके पास time गिवन है three hour forty five minute. Okay, तो यहाँ पे और हमें क्या निकालना है, एस निकालना है, distance is equal to what, किसमें, किलोमीटर में। अब आप देखिए कैसे करेंगे इस question को। S is equal to V into T होता है, हमने देखा था v कितना है सिक्स मीटर पर सेकेंड, ठीक है, इंटू time कितना है थ्री आवर, और ये जो 45 मिनट है ये किसके बराबर हो जाएगा, देखिए 60 मिनट बराबर एक आवर, इसलिए एक मिनट बराबर एक बट्टा साठ आवर, तो 45 मिनट बराबर कितना हो जाएगा हमारा पैंतालीस बट्टा साठ आवर। तो हम आवर में मिनट को चेंज कर देंगे और ये हो जाएगा फाइव थ्री जा फोर्टी फाइव, फाइव फोर जा सिक्सटीन, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटीन, तो three hour plus forty five minute के लिए हम थ्री ओवर फोर आवर लिख लेंगे और इसे ब्रैकेट में कर लेंगे, ठीक है। तो एक तो ये time जो है हमारे पास क्या आ गया हमारा, किसमें आ गया, time आ गया घंटे में। अब मीटर पर सेकेंड को हम किलोमीटर पर आवर में चेंज करना है, so six into kilometre per hour में चेंज करने के लिए एटीन डिवाइड बाई फाइव, ये हो जाएगा किलोमीटर पर आवर, और गुने ये three plus three point four that is point seven five कर ले यहाँ पे, ये हमारा आवर हो गया, ठीक है। यहाँ से आवर आवर कैंसिल हो जाएगा, तो कुल मिलाकर जो कैलकुलेशन होगा वो होगा हमारा six multiply by eighteen multiply by three point seven five divide by five, और इसे ही हमें कैलकुलेट करना है। और जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ जाएगा ये देखिए, फाइव, इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक है, और पचास पच्चीस, ठीक है, पॉइंट सेवन फाइव हो गया। सो पॉइंट सेवन फाइव को हम थ्री बाई फोर लिख सकते हैं, जैसा कि हमने किया था पॉइंट सेवन फाइव को। So six into eighteen point seven five is three over four, इसे कैलकुलेट कर ले, दो दूना चार, दो तिया छः, टू वन जा टू, टू नाइन जा eighteen. So this is eighty one kilometre multiply करने के बाद ये इसका आंसर आ जाएगा। तो जब भी आपके पास इस तरह का question आए, question को सेम यूनिट में चेंज करना है, राइट। चलते हैं नेक्स्ट question पे। ये एक रेशियो वाला question है। अब इस question को समझिए, कह रहा है the ratio of speed of X Y Z is three four three is to four is to six. तो speed of X is to speed of Y is to speed of Z is equal to how much, three is to four is to six. अब यहाँ पे कह रहा है find the ratio of time they take to travel a certain distance. Certain distance मतलब एस क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है, एस क्या है, कांस्टेंट है। तो आपको फाइंड करना है T X is to T Y is to T Z. अभी अभी हमने बताया कि जब एस कांस्टेंट होता है तो एस कांस्टेंट जब होगा तो v into T क्या होगा, कांस्टेंट होगा। इसका मतलब है कि v directly proportional होता है वन ओवर टी का, that is V X is equal to कोई एक कांस्टेंट नंबर के ले लेते हैं over T X, right. So हमारे पास V X is equal to T X है, so we can write here V X is to V Y is to V Z is equal to क्या कर सकते हैं, K over T X is to K over T Y is to K over T Z. और ये कितना गिवन है, three is to four is to six. अब चूंकि रेशियो में सेम नंबर से अगर हम डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, रेशियो में कोई चेंजिंग नहीं होगा। तो हम कहेंगे यहाँ पे ध्यान से देखिए, one over T X is to one over T Y is to one over T Z, this is equal to three is to four is to six. Further अगर हम इसको रेसिप्रोकल कर दें तो, टी एक्स जो निकालना है is to T Y is to T Z, reciprocal हो जाएगा ये one over three is to one over four is to one over six. जब किसी रेशियो को सेम नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो रेशियो में कोई चेंजिंग नहीं होगा। तो इस तीनों रेशियो को अगर बारह से मल्टीप्लाई कर दें, कर देंगे तो आप यहाँ पे देखिए हम लोग लिख सकते हैं T X is to T Y is to T Z is equal to twelve से मल्टीप्लाई इसलिए करते हैं क्योंकि तीन चार छः का एलसीएम ट्वेल्व है। So twelve over three is to twelve over four is to twelve over सिक्स, तो ये हो गया four is to three is to two. तो ये हमारा time का रेशियो हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखिए कि वी टी कांस्टेंट है तो three multiply by time factor four मतलब बारह, चार मल्टीप्लाई बाय time फैक्टर थ्री मतलब बारह, सिक्स मल्टीप्लाई बाय टू मतलब बारह। तो हमेशा वेलोसिटी इंटू time का रेशियो जो है, जो रेशियो आएगा वो सेम होगा। बहुत अच्छा question था, रेशियो पे बेस्ड question था। question इस तरह का कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में बेसिकली पूछता है, राइट। चलते हैं नेक्स्ट question पे। अब ये question कह रहा है a train travels for a total of sixteen hour. एक ट्रेन है जो कि टोटल सिक्सटीन घंटे आवर चलता है, तो time, total time is sixteen hour हम यहाँ पे लिख लेते हैं। The first half of the distance at thirty five, मतलब अगर मान लेते हैं कि टोटल distance एक्स जाता है तो फर्स्ट हाफ कितना जाता है, इसको लिख लेते हैं यहाँ पे। फर्स्ट हाफ किस Speed से गया, थर्टी फाइव किलोमीटर पर आवर के Speed से, और सेकेंड हाफ जो जाता है वो जाता है फोर्टी फाइव किलोमीटर पर आवर के हिसाब से। तो कह रहा है कि टोटल distance क्या होगा, चलिए निकालते हैं टोटल distance. ये हमारा ए से बी तक है, ए से बी तक है, क्योंकि फर्स्ट हाफ है तो मान लेते हैं कि सी क्या है, मिड पॉइंट है, मतलब ए सी फर्स्ट हाफ हो जाएगा। तो अगर ये टोटल distance हम लोग मानते हैं एक्स है, सपोज यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं टू एक्स है, तो ये हमारा ए से सी तक का distance क्या हो जाएगा, हमारा एक्स हो जाएगा फर्स्ट हाफ, और सी से बी तक का distance सेकेंड हाफ एक्स हो जाएगा। और यहाँ से हम देखते हैं कि फर्स्ट हाफ ए से सी तक जाने में पैंतीस किलोमीटर पर आवर के हिसाब से जा रहा है, सो पैंतीस किलोमीटर पर आवर, और, अ, सी से बी तक जाने में जो Speed है वो पैंतालीस किलोमीटर पर आवर के हिसाब से जा रहा है। तो हमें टोटल distance निकालना है। और यहाँ पे time जो है लग रहा है फर्स्ट हाफ, हाफ, हाफ में मान लेते हैं टी वन लगा और सेकेंड हाफ में टी टू लगा। सो यहाँ से हम लोग टी वन निकाल सकते हैं। T one is nothing distance over speed. तो distance क्या था, एक्स ओवर Speed कितना है, थर्टी फाइव, ओके। और सेकेंड हाफ के लिए हम लोग निकाल सकते हैं T two, this is equal to distance that is x divide by speed, ये कितना है पैंतालीस। तो ये टी वन और टी टू आ गया। और हमारे पास टोटल time कितना है, सिक्सटीन आवर है, that is T one plus T two, this is equal to sixteen. तो बेसिकली हमें कुछ करना नहीं है, एक लीनियर इक्वेशन बन जाएगा x over thirty five plus x over forty five, this is equal to sixteen. अब इसे यहाँ पे हमें सॉल्व करना है। सो, अगर यहाँ पे हम पाँच कॉमन लेंगे तो x over seven plus x over nine, हमने पाँच को कॉमन ले लिया, देखिए one over five, so this is equal to sixteen. अब एलसीएम कितना हो जाएगा, ये सिक्सटी थ्री, ये वाला पार्ट, तो ये nine x plus seven x this is into This is equal to अगर हम करें तो सिक्सटीन मल्टीप्लाई बाई फाइव कर सकते हैं यहाँ पे, और नौ सात सोलह एक्स हो गया, सोलह x is equal to sixteen multiply by five, और ये तिरसठ किसमें चला जाएगा मल्टीप्लाई में, सिक्सटीन से सिक्सटीन कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास एक्स का तिरसठ इंटू क्या है पाँच, तो छः पंचे तीस, तीन सौ पंद्रह हो गया, एक्स का मान तीन सौ पंद्रह हो गया, ठीक है। तिरसठ गुने पाँच करेंगे तो अभी हमें टोटल distance निकालना है। टोटल distance कितना है, x plus x two x, so यहाँ पे two x that is total distance is equal to, यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं तीन सौ पंद्रह प्लस तीन सौ पंद्रह that is छः सौ तीस metre. Okay, so total distance ये 630 किलोमीटर हो जाएगा। ओके, सो दिस इज 630 किलोमीटर टोटल distance हो जाएगा। तो इस तरह से एवरेज distance के कॉन्सेप्ट को यूज करके हम लोगों ने इस question को आसानी से कर दिया। कुछ question यहाँ पे है, एक question ये है राम एंड भरत वाला, आप इस question को पूरे अच्छे तरीके से पढ़ेंगे और question को सॉल्व करेंगे। एक question ये है travelling at a fifth six of इस यूजुअल Speed, ये भी बहुत अच्छा question है, आप ट्राई करें। और एक question ये है, तो तीन question आपको होमवर्क के लिए मैं यहाँ पे दे देता हूँ। इस तीनों question को आप घर पे ट्राई करें, इसका आंसर निकाल के कमेंट बॉक्स में डालें। अगर आपको कहीं पे भी प्रॉब्लम होगा question निकालने में, समझने में, तो आप हमें बताएंगे कमेंट बॉक्स में, तो उसका सॉल्यूशन मैं नेक्स्ट क्लास में कर दूंगा। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। और फाइनली अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, अगर आपको ये वीडियो समझ में आया हो, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बटन को भी दबा लें, जिससे कि अपकमिंग वीडियो जो मैं अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks everyone, have a good day.